आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
अब निजी अस्पतालों को ऑक्सीजन सिलेंडर से राहत मिलेगी। आंवलखेड़ा में इसका प्लांट शुरू हो गया है। बताया जा रहा है कि एक घंटे में ये प्लांट 40 सिलेंडर भर सकेगा और एक दिन में लगभग 1700 सिलेंडर भरे जा सकेंगे।
जनपद में इस समय ऑक्सीजन की बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई है। ऐसे में आंवलखेड़ा से राहत भरी खबर है। आंवलखेड़ा में ऑक्सीजन का प्लांट शुरू हो गया है। अब ये प्लांट कुछ हद तक ऑक्सीजन की उपलब्धता कराएगा। जनपद में हर रोज लगभग 1200 ऑक्सीजन सिलेंडर की मांग हो रही है, जबकि इस प्लांट से एक घंटे में 40 सिलेंडर भरे जा सकेंगे। वहीं दूसरी ओर इसकी क्षमता को बढ़ाने पर भी जोर चल रहा है। अगर इसकी क्षमता बढ़ जाती है तो ये एक घंटे में 300 से ज्यादा सिलेंडर भर सकेगा। प्लांट से एक दिन में ज्यादा से ज्यादा 1700 सिलेंडर भर पाएंगे। इस प्लांट को लगने से शहर में अस्पतालों को कुछ तो राहत मिलेगी। दूसरी तरफ एसएन मेडिकल कॉलेज में हर रोज 2000 किलोलीटर ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ रही है। इससे हर रोज 30 से 40 ऑक्सीजन सिलेंडर की आवश्यकता होती है। हालांकि एसएनएमसी में खुद का प्लांट है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होती है। एसएन मदद कर रहा है, जबकि निजी अस्पतालों को सिलेंडर 140 रुपए के बजाय 800 से ज्यादा रुपए में मिल रहा है। सूत्रों की माने तो अभी मुंहमांगी कीमत में भी सिलेंडर उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं। आगरा से एम्बुलेंस मरीज को कानपुर, लखनऊ और दिल्ली ले जाते हैं तो इसमें भी ऑक्सीजन सिलेंडर की जरूरत रहती है, लेकिन अब आंवलखेड़ा में प्लांट खुलने से इसकी कुछ आपूर्ति हो पाएगी। बहरहाल शहर में जितने प्लांट उनको भी गैस की उपलब्धता तीन दिन पहले तक नहीं थी। सी न्यूज़ के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।